Python में और C language में। देखो Python एक ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड प्रोग्रामिंग लैंग्वेज है, यानी ऑब्जेक्ट पर डिपेंड होती है, ठीक है, जबकि सी प्रोसीजर ओरिएंटेड होती है, ठीक है। अब सी की कहानी क्या है, अब सी में अगर दो नंबर्स को, दो इंटीजर नंबर्स को अगर आप डिवाइड करोगे तो रिजल्ट इंटीजर आएगा, फ्लोट में नहीं आएगा, फ्लोट यानी कि दशमलव में नहीं आएगा। अब Python में क्या कहानी है और सी में क्या कहानी है, दोनों देखेंगे। ये देखो कोड ब्लॉक्स ओपन किया है, अगर हम यहाँ पे सीधा सीधा मेन फंक्शन बना लेते हैं तो कोई दिक्कत तो नहीं है, एंटर कर देंगे, मैंने आपको बताया ही है। तो ये हो गया। अब यहाँ पर हम वेरिएबल ले लेते हैं, लाइक इंटीजर टाइप का वेरिएबल लेंगे। इंटीजर को स्मॉल लेटर में इंट लिखा जाता है, इंट एक कीवर्ड है, ठीक है, और इंट ही लिखते हैं, पूरा इंटीजर नहीं लिखा जाता है। मान लो यहाँ पे लिख दिया x, y, z। तीन वेरिएबल मैंने क्यों बनाए, क्योंकि एक वेरिएबल में पहला नंबर, दूसरे वेरिएबल में दूसरा नंबर और तीसरे वेरिएबल में तीसरा नंबर स्टोर हो जाएगा, ठीक है। अब यहाँ पे सीधा सीधा आता हूं, यहां लिखता हूं printf, लिख दिया printf, ठीक है। printf लिखने के बाद यहां पे लिखता हूं एंटर, तो यूजर द्वारा करवाया जाएगा, तो उसके लिए हमें क्या लिखना है, स्कैनफ लिखना है। स्कैनफ जब भी यूजर द्वारा करवाए जाने की बात आएगी, एंटर करवाए जाने की बात आएगी, तो स्कैनफ जरूर लिखिएगा। तो ये स्कैनफ लिख दीजिएगा और यहाँ पे %d लिखिएगा, क्योंकि फॉर्मेट स्पेसिफायर क्या होता है, %d होता है, ना कि %f होता है। इंटीजर के लिए हमेशा क्या लगाएंगे, %d। अब यहाँ पे %d कर दिया, दो बार %d क्यों किया, क्योंकि दो वेरिएबल में दोनों वैल्यूज स्टोर होंगी, एक वैल्यू x में जाएगी, दूसरी वैल्यू y में जाएगी, समझ गए। अब यहाँ पे कॉमा दे देंगे, कॉमा देने के बाद क्या करना है, एड्रेस। और यहां पर आपको बताना पड़ेगा अपने कंपाइलर को, C language में कंपाइलर यूज होता है, जबकि in the case of Python क्या यूज होगा, वहां पर इंटरप्रीटर यूज होगा। कंपाइलर में हम क्या स्टोर कराएंगे, z is equal to x upon y करा देंगे, ठीक है ना। ये हो गया, एंटर कर देंगे। यहां पे लिखेंगे printf। अब यहां पे printf लिखते हैं, ठीक है, लेकिन वहां पर क्या लिखेंगे Python में केवल प्रिंट लिखेंगे, ठीक है ना। अब देखो यहां पे लिखेंगे %d is the division, ये लिख दिया। %d जरूर लिखिएगा, नहीं तो आंसर नहीं आता है। जो बिगिनर्स स्टूडेंट्स हैं वो काफी घबरा जाते हैं जब आंसर नहीं आता, तो वो सोचते हैं सब कुछ सही लिखा फिर भी आंसर नहीं आ रहा है। यहाँ %d लिखना जरूरी। अगर हमने फ्लोट लिया होता, यहाँ पर फ्लोट लिया होता, ध्यान दीजिएगा यहाँ पे फ्लोट लिया हुआ था इंटीजर की जगह अगर लेते हम, तो यहाँ पे %f लिखते, लेकिन अभी %d लिखा, ठीक है। और यहाँ पे क्या करेंगे, सी में z में वैल्यू क्या करेंगे, स्टोर करा देंगे, ठीक है। और यहाँ पे टर्मिनेट कर देंगे और यहाँ पे इसको बंद कर देंगे। क्योंकि आप कोड ब्लॉक्स यूज कर रहे हैं, हम कोड ब्लॉक्स यूज कर रहे हैं, जिसकी वजह से ना तो getch दिया ना ही CLRSCR दिया है, ठीक है। आप अगर टर्बो आईडी यूज करते हैं तो वहां पे CLRSCR और getch आप देंगे, getch नहीं देंगे तो स्क्रीन पॉज नहीं होगी, रुकेगी नहीं, ठीक है। लेकिन फिलहाल मैं कोड ब्लॉक्स यूज कर रहा हूं, तो अब यहां से इसको रन करवाने की बारी है, तो पहले कंपाइल करवाते हैं। सेव कंपाइल करवाते वक्त ही हम सेव करेंगे। तो देखिए यहाँ पे सेव करके दिखाता हूं, इसे मैं div के नाम से सेव करता हूं, div.py नहीं लिखेंगे, .c लिखेंगे, C language के फाइल की एक्सटेंशन .c होती है। तो ये हो गया। अब यहाँ पे देखिए एक एरर सा आ रहा है, अब ये एरर क्यों आ रहा है देख लीजिए, यहाँ पे बताइए एरर क्यों आ रहा है।
यहाँ पे एड्रेस ऑफ ए और बी लिख दिया हमने, यहाँ पर एड्रेस ऑफ एक्स होगा कॉमा एड्रेस ऑफ वाई हो जाएगा, बस हो गया। अब ये जो एरर आ रहा था वो नहीं आएगा। अब यहाँ पे वापस से हम इसको चलाते हैं, यहाँ से जाते हैं, इसको कंपाइल एंड रन करवाते हैं, तो ये हमारा कंपाइल हो जाएगा। अब इसको रन करवाने की बारी है तो यहाँ से रन भी करवा देंगे। तो अब देखेंगे कह रहा है एंटर टू नंबर्स आ रहा है। अब यहाँ पे क्या करते हैं, यहाँ पे मैं 9 एंटर करता हूँ जानबूझकर, ठीक है। 9 को किससे डिवाइड करना है, 2 से। अगर 9 में 2 से भाग देते हैं, 9 में 2 से डिवाइड करते हैं तो कितना आंसर आएगा, जनरली 4.5 आना चाहिए, लेकिन यहाँ पे देखिए रिजल्ट इंटीजर में आएगा। देखिए यहाँ 2 से डिवाइड कर रहा हूँ, ठीक है, तो देखिए रिजल्ट क्या आ रहा है, 4 आ रहा है, पूरा पूरा रिजल्ट नहीं आ रहा है और रिजल्ट 4 आ रहा है, क्योंकि फ्लोट में वैल्यू ले ही नहीं सकता। लेकिन अब देखिए मैं एक और एग्जांपल दे देता हूं, यहाँ पे एक बार और इसको रन करवा देते हैं, सीधा रन करवाता हूं। अब देखिए यहां पर अगर मैं 99 लिखता हूं तो 99 suppose to be odd number. Odd number समझते हैं ना, जो नंबर 2 से डिवाइड हो जाए वो इवन है, जो ना डिवाइड हो वो क्या है, ऑड नंबर है, ठीक है ना। तो ये हमने कर दिया, यहां पर आए, अब इसको 2 से फिर डिवाइड कर रहा हूं, ध्यान दीजिएगा। तो ये डिवाइड किया तो यहाँ पे 49 आया, देख रहे हैं 49 में 2 से मल्टीप्लाई करेंगे 90 कितना आएगा, 98 आएगा, ठीक है, 99 नहीं आएगा। लेकिन ये पॉइंट में नहीं दे रहा है आंसर, ठीक है। कहानी है ये C language की कहानी थी। अब Python में क्या कहानी है, पर बाय डिफॉल्ट जो है फ्लोट टाइप की वैल्यू ये ले लेता है। जैसे मान लीजिए एक्स वाई लिया था ना, तो यहां लिखता हूं x is equal to, यहां पर लिखने का तरीका ये होगा, int input enter a number, enter the first number करते हैं, enter the first number, first number, ये हो गया। और यहाँ पे इसको बंद कर देंगे, दो ब्रैकेट ओपन हुए थे, देखिए एक ये वाला, यहाँ पे एक ब्रैकेट ओपन हुआ, ये दूसरा, और चूंकि इंटीजर टाइप की वैल्यू लेनी है तो इंट लिख दिया, ठीक है। अब यहाँ पर आएंगे, यहाँ पर फिर वापस से y ले लेते हैं, तो y is equal to int, फिर यहाँ कह देंगे input enter the second number, ये हो गया enter the second number, clear. अब इसको बंद कर दिया, एंटर कर दिया, दो ब्रैकेट ओपन हुए थे दोनों क्लोज कर दिया। अब यहाँ पे क्या करेंगे, z is equal to, कोई दिक्कत नहीं है, x upon y, ठीक है, ये हो गया। यहाँ पे अब चला दिया। अब देखिए यहाँ पे मैं 9 एंटर करता हूं और यहाँ पे इसको 2 से डिवाइड कराता हूं, रिजल्ट क्या आ रहा है, 4.5 आ जा रहा है। लेकिन C language में ऐसा नहीं हो रहा था, देख रहे थे C language में ऐसा नहीं हो रहा था। अब देखिए यहां पर भी आप दो फ्लोट नंबर नहीं ले सकते, दशमलव वाले नंबर नहीं ले सकते। देखिए यहाँ पे आए, ऐसा नहीं है कि आप 5.5 ले लेंगे तुरंत एरर आ जाएगा, यहां पर भी एरर आ जाएगा, क्योंकि हमने यहाँ पे क्या लिया है, इंटीजर लिया है, ठीक है ना। ये वाला x जो है इंटीजर है, ये वाला y जो है इंटीजर है, लेकिन ये वाला z जो है ये फ्लोट है। इसके पास ये कैपेबिलिटी है Python में कि ये फ्लोट टाइप की वैल्यू होल्ड करे, लेकिन इन दोनों के पास नहीं है कैपेबिलिटी, समझ गए।